Welcome to our YouTube channel Knowledge Rising Hub. अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन दबाना ना भूलें और लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन बटन ज़रूर दबाएं ताकि जब भी चैनल में नई वीडियो आए तो आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए।
हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। तो जो हमारा Target SSC MTS 2021 चल रहा है उसका आज पार्ट 6 है। स्पेशल क्लासेस अभी तक की बहुत सारी चल चुकी है, आपने नहीं देखा तो देखना, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सारे पार्ट्स में, तो आज भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहने वाले हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं ज़्यादा देरी ना करते हुए। So the first question is beriberi is caused by deficiency of. Beriberi किसकी कमी के कारण होता है? तो किसकी कमी के कारण होता है? बेरी बेरी विटामिन बी वन की कमी के कारण होता है। और मैंने अपने विटामिन की वीडियोस में उसकी ट्रिक बता रखी है, बहुत अच्छी ट्रिक बता रखी है सारे सोर्सेस की, ठीक है। तो आप देखना, बहुत ही इंपॉर्टेंट, मैं सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक ऑलरेडी कवर करती हूँ जो एग्जाम में आते हैं, ठीक है। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आई बटन में दे दूंगी। तो इसका मैं आप साथ साथ ये भी बताऊंगी कि इसका केमिकल नेम क्या है। उस वीडियो में भी मैंने पूरा डिटेल में समझा रखा है, जाके देखो फटाफट से, बहुत ही इंपॉर्टेंट और विटामिन पे क्वेश्चंस बनते ही बनते हैं हर एग्जाम्स में, ठीक है। तो यहाँ पर मैं बता देती हूँ, बी वन का है थाइमिन, ठीक है। बी वन का क्या है? थाइमिन है, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको बता देती हूँ ताकि आपको याद रहे। बी वन का क्या है केमिकल नेम? थाइमिन है, ठीक है। अब बाकी ऑप्शन में आते हैं बी थ्री। बी थ्री का क्या है? नाइसिन। क्या है? नाइसिन है। और इसकी जो कमी से होने वाली डिजीज़ है वो कौन सी है? पेलेग्रा, ठीक है। अब बी सिक्स का क्या है? बी सिक्स का जानते हैं, बी सिक्स का है पायरिडॉक्सिन, इसकी कमी से अनीमिया होता है, ठीक है। अब बी ट्वेल्व का क्या है? बी ट्वेल्व का है कोबालामीन और इसकी कमी से भी अनीमिया होता है, ठीक है। एक बार वो वीडियो जरूर देखना, बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने सारे उसमें विटामिन्स कवर कर रखे हैं, आपको देखना, कुछ याद करने की जरूरत ही नहीं। आप लास्ट तक वीडियो देखोगे आपको पूरा डिटेल में खुद ही याद हो जाएगा, इतनी अच्छी ट्रिक्स के साथ बता रखा मैंने, ठीक। So the next question is the size of image formed by a plane mirror is always dash to then the object. कह रहे समतल दर्पण द्वारा बनने वाला प्रतिबिंब का आकार डैश हमेशा बिंब से डैश होता है। क्या होता है हमेशा? The size of image form by plane mirror, ठीक है। जो हमारी प्लेन मिरर से साइज बन रही है वो ऑब्जेक्ट से क्या होता है? इक्वल होता है, स्मॉलर होता है, ग्रेटर होता है, क्या होता है? इक्वल होता है। क्या होता है? इक्वल टू द ऑब्जेक्ट होता है, ठीक है। The size of image form by plane mirror, जो साइज बन रहा है प्लेन मिरर से, is equal to the object. क्या होता है? इक्वल टू द ऑब्जेक्ट, ठीक। So the next question is Tropical Forest Research Institute TFRI is located in which city? ये कह रहे हैं TFRI कौन सी सिटी में लोकेटेड है? तो कहाँ पर है? ये है अपना जबलपुर पे है। कहाँ पर है? जबलपुर पे है, ठीक। So the next question is which symbiotic bacterium is responsible for nitrogen fixation. ये कह रहे हैं नाइट्रोजन फिक्सेशन के लिए कौन सा सहजीवी जीवाणु जिम्मेदार है? तो कौन सा है वो? राइजोबियम है, ठीक है। ये याद कर लेना, अच्छा क्वेश्चन है। जो राइजोबियम होता है वो नाइट्रोजन फिक्सेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, ठीक।
So the next question is direct access of file is also known as. File की डायरेक्ट एक्सेस को और क्या कहा जाता है और उसको क्या बोला जाता है? रैंडम एक्सेस भी बोला जाता है। क्या बोला जाता है? रैंडम एक्सेस भी बोला जाता है डायरेक्ट एक्सेस ऑफ फाइल को, ठीक। So the next question is which of the following pair is incorrectly match. इनमें से कौन सा इनकरेक्टली मैच है, ठीक है। तो तावा गुजरात, ये तो पहले ही वाला गलत हो गया। नहीं, जो तावा डैम है वो कहाँ पर है? वो अपना मध्य प्रदेश में है। कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में है, ठीक है। तो पहला ही वाला गलत हो गया, ये गलत है, ये गुजरात में नहीं है, ठीक। और बाकी ऑप्शन देखते हैं, जो कोरबा है वो छत्तीसगढ़ में है, ठीक है। नागार्जुन है आंध्र प्रदेश में है, ठीक है। फारक्का जो है वेस्ट बंगाल में है, ये भी ठीक है। देखो इससे आपको बाकी तीन ऑप्शन भी याद हो जाएंगे, ठीक है। और तावा तो मैंने बता ही दिया कहाँ पर है, मध्य प्रदेश में है, ठीक। So the next question is nomination of Rajya Sabha member by the president was taken from the constitution of. Nomination of Rajya Sabha member, Rajya Sabha members का नॉमिनेशन जो कि प्रेसिडेंट करता है वो कौन सी कंट्री से लिया गया है? तो कहाँ से लिया गया है? वो लिया गया है आयरलैंड से। कहाँ से लिया गया है? नॉमिनेशन ऑफ राज्यसभा मेंबर्स कहाँ से लिया गया है? आयरलैंड से लिया गया है, ठीक है। अब थोड़ा ऑप्शंस में आते हैं, बाकी ऑप्शंस में आते हैं, ठीक है। यूएसए, यूएसए से क्या क्या लिया गया है? ध्यान से सुनना। इम्पीचमेंट लिया गया है, functions of president and vice president, vice president और प्रेसिडेंट के फंक्शंस लिया गया है, ठीक है। और सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट का रिमूवल लिया गया है, फंडामेंटल राइट्स लिए गए हैं, जुडिशियल रिव्यू लिया गया है और प्रियम्बल लिया गया है, ठीक। अब साउथ अफ्रीका से क्या लिया गया है? साउथ अफ्रीका से लिया गया है election of members of the Rajya Sabha, ठीक। राज्यसभा के मेंबर्स का इलेक्शन लिया गया है। यहाँ क्या लिया गया है? इलेक्शन लिया गया है। यहाँ तो नॉमिनेशन लिया है, आयरलैंड से नॉमिनेशन लिया है, डिफरेंस देखो, और यहाँ से इलेक्शन लिया गया है, ठीक है। और साउथ अफ्रीका से और क्या लिया गया है? अमेंडमेंट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, ठीक है। फ्रांस से क्या लिया गया है? रिपब्लिक का कॉन्सेप्ट लिया गया है, ठीक। So the next question is pedology deal with the scientific study of. Pedology कौन सी साइंटिफिक स्टडी से डील करती है, ठीक है। अब मैंने बहुत ही अच्छी ट्रिक बताई थी, ये भी अपनी मैं पूरी एक साइंस की वीडियो लेकर आई हूँ जिसमें सारे बायोलॉजिकल टर्म्स दे रखे हैं जो कि एग्जाम्स में बनते हैं। आपको पता है एक या दो क्वेश्चन इससे बन ही जाते हैं। अगर आपने वो वीडियो देख लिया आपको याद करने की जरूरत ही नहीं, इतने अच्छे ट्रिक्स के साथ बता रखा। जैसे मैंने पेडोलॉजी का क्या बताया था, पेडो से क्या, पेड़ से क्या बन गया, पेड़ बन गया, बन गया ना। पैड से पेड़ भी बन सकता है, हमारा पेड़ भी लग सकता है। और पेड़ कहाँ पर होता है? मिट्टी में होता है। कहाँ होता है? मिट्टी में तो उगते हैं। पेड़ कहाँ उगते हैं? मिट्टी में उगते हैं। तो पैडोलॉजी का क्या बन गया हमारा? मिट्टी। क्या बन गया? मिट्टी, सॉइल। किससे रिलेटेड हो गया? सॉइल से, कि हमारा पेड़ जो है मिट्टी में उगते हैं, ठीक है। अब बाकी ऑप्शन बताते हैं। रॉक्स, रॉक्स का क्या है? पेट्रोलॉजी है, ठीक। केव्स, केव्स की स्टडी को क्या बोलते हैं? स्पैलोलॉजी बोलते हैं, ठीक। फॉसिल्स की क्या बोलते हैं? पैलेनोटोलॉजी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? पैलेनोटोलॉजी, ठीक है। तीनों के मैंने बता दिए और पेडोलॉजी का तो मैंने ट्रिक के साथ बता दिया, वो वीडियो देखो, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या फिर आई बटन में दे दूंगी, जाके जरूर देखना वो वाली वीडियो। ऐसे मैं इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पर बनाती ही बनाती हूँ जो एग्जाम्स में आते ही हैं।
एक या दो क्वेश्चन भी कहाँ जा रहा है, वो भी फंस गया आपका तो, है नहीं। So the next question is, which of the following writ provide a remedy for a person who has been unlawfully held in prison? निम्नलिखित में से कौन सा रिट उस व्यक्ति के उपाय प्रदान करता है जिसमें गैर कानूनी रूप से जेल में रखा गया हो? ठीक है, तो कौन सा रिट होता है वो जिसमें गैर कानूनी ढंग से, अनलॉफुली, गैर कानूनी ढंग से उस व्यक्ति को जेल में रखा गया, तो उसको बोलते हैं हेबियस कॉर्पस। क्या बोलते हैं? हेबियस कॉर्पस, बंदी प्रत्यक्षीकरण। ठीक है। So the next question is, who preside over the joint sitting of people, house of the people? Lok Sabha की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? तो कौन करता है? स्पीकर करता है। कौन करता है? स्पीकर करता है। ठीक है, जॉइंट सीटिंग की क्या अध्यक्षता। ठीक। So the next question is, Microsoft Excel is also called. Microsoft Excel को और क्या कहा जाता है? आपको पता है माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में रोज एंड कॉलम्स होते हैं। क्या होते हैं? रोज एंड कॉलम्स होते हैं। अपने नाम हम फिट कर सकते हैं इसमें, डेट ऑफ बर्थ कर सकते हैं, सिटी कर सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं। तो पूरी एक ही क्या बन रही? स्प्रेडशीट टाइप की बन रही। क्या बन रही? एक स्प्रेडशीट टाइप की बन रही। तो उसको क्या बोलते हैं? स्प्रेडशीट बोलते हैं। ठीक। So the next question is, book A Brief History of Time is written by. Book A Brief History of Time किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये किसके द्वारा लिखी गई? स्टीफन हॉकिंग के द्वारा लिखी गई है। किसके द्वारा लिखी गई है? स्टीफन हॉकिंग्स के द्वारा लिखी गई है a book Brief History of Time. ठीक। So the next question is, the term fraternity in the preamble of the Indian Constitution means a sense of. भारतीय संविधान की प्रस्तावना में बिरादरी शब्द का क्या अर्थ है? तो बिरादरी शब्द से लगा लो क्या हो सकता है बिरादरी, जो हमारी बिरादरी होती है उससे हम भाईचारा रखते हैं ना, अपना ब्रदरहुड रखते हैं। तो फ्रेटर्निटी का मतलब क्या है कॉन्स्टिट्यूशन में? ब्रदरहुड। क्या है? ब्रदरहुड। ठीक। So the next question is, which of the following is exclusively marine animals? निम्नलिखित में से कौन विशेष रूप से समुद्री जानवर है? तो कौन है? इचिनोडर्म्स। कौन है? इचिनोडर्म। जो ये होती है, अ, एनिमल होता है, ये मैराइन एनिमल होता है, एक पानी में रहने वाला एनिमल होता है इचिनोडर्म्स। ठीक। Next question is, dash is the correct formula of ammonium phosphate. Ammonium phosphate का सही फॉर्मूला क्या है? तो क्या है? N H four three P O four. क्या है? C option, N H four three P O four ammonium phosphate का करेक्ट फॉर्मूला है। ठीक। So the next question is, who is considered the architect of Indian Constitution? Bharat संविधान का निर्माता किसे माना जाता है? किसे माना जाता है निर्माता? बी आर अंबेडकर जी को माना जाता है। ये हमारे आर्किटेक्ट के रूप में कहलाए जाते हैं। क्या कहलाए जाते हैं? आर्किटेक्ट कहलाए जाते हैं बी आर अंबेडकर जी। ठीक है। So the next question is, who among the following became the country vice president twice? निम्नलिखित में से कौन दो बार देश के उपराष्ट्रपति बने हैं? तो कौन बने हैं? सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी बने हैं। ठीक है, और ये पहले वाइस प्रेसिडेंट भी रहे हैं और दो बार वाइस प्रेसिडेंट भी यही रहे और इन्हीं के बर्थडे पे 5 सितंबर को टीचर्स डे सेलिब्रेट करता है। कब? 5 सितंबर को करते हैं ना टीचर्स डे सेलिब्रेट, तो इन्हीं के बर्थडे पे करते हैं। ठीक है।
Is which of the following pair is incorrectly match, निम्नलिखित में से कौन सा गलत है? तो कौन सा गलत है पहले हम देखते हैं। कोलोजियम इटली, ये ठीक है, कोलोजियम इटली का ही एक बहुत बड़ा शहर है, एक ओवल रंगभूमि है यहाँ की, इटली की बहुत बहुत अच्छी रंगभूमि है यहाँ पर की, ठीक है, तो ये ठीक है। चीचेन इट्जा ब्राज़ील, ये गलत है, ठीक है, तो ये इनकरेक्टली मैच ये वाला ऑप्शन है। क्यों? क्योंकि ये एक टर्मिनल क्लासिकल कॉल के माया लोगों द्वारा निर्मित एक बहुत बड़ा कोलंबियन शहर है। क्या है? कोलंबियन शहर है। तो ये कोलंबिया में है, ये ब्राज़ील में नहीं है। ये कहाँ है? कोलंबिया में है। बाकी ऑप्शन देखते हैं। पेट्रा जॉर्डन, ये भी ठीक है। यहाँ पर पेट्रा में क्या है? टॉम्स एंड टेम्पल्स हैं बहुत सारे, और ये कहाँ पर है? जॉर्डन में है, ये भी ठीक है, ठीक है। माचू पिचू पेरू में है, ये भी ठीक है। ये एक इकानगढ़ है जो बहुत ऊंचा है जो कि पेरू में है, ये भी ठीक है। तो कौन सा गलत है? चिचेन इट्जा ब्राजील में नहीं है, ये कि Colombia. Question is the concept of sovereign parliament is originated in. ये कह रहे हैं कि सॉवरेन का जो कॉन्सेप्ट है पार्लियामेंट में वो कहाँ से लिया गया? तो कहाँ से लिया गया है? वो इंग्लैंड से लिया गया है। कहाँ से लिया गया है? इंग्लैंड से लिया गया है, ठीक। So the next question is hemophilia is a kind of disease which is. Hemophilia एक प्रकार की बीमारी है जो क्या है, वो क्या है हम जानते हैं, वो है हेरिडिटी। क्या है? हेरिडिटिकल होता है ये। हीमोफीलिया इनहेरिटेड जेनेटिक डिसऑर्डर है जो शरीर की रक्त को के क्लॉट्स बनाने की क्षमता को कम कर देता है। जो क्लॉट्स बनते हैं ना उसकी क्षमता को कम कर देता है, और ये इनहेरिटेड जेनेटिक डिसऑर्डर ही है, इनहेरिडिटी ही होता है, ये हेरिडिटिकल ही होता है ये, ठीक है। So the next question is with reference to steel plants in India which of the following is correct. कह रहे कि भारत में इस्पात संयंत्रों के संदर्भ में कौन सा जोड़ा ठीक है? तो कौन सा जोड़ा ठीक है? पहले हम पहले से ऑप्शन से जानते हैं। दुर्गापुर उड़ीसा, ये गलत हो गया। क्यों? क्योंकि जो दुर्गापुर उड़ीसा में नहीं है वो वेस्ट बंगाल में है। कहाँ है? वेस्ट बंगाल में। तो पहला वाला गलत हो गया। सालिम तमिलनाडु, ये सही है, बस एक ही ऑप्शन सही है इसका, ठीक है। और रोहरकेला वेस्ट बंगाल, ये भी गलत है। ये कहाँ है? रोहरकेला का, राउरकेला का ये उड़ीसा में है, ठीक है। और बोकारो बिहार में, ये भी गलत है। ये कहाँ है? ये झारखंड में है। कहाँ है? झारखंड में। तो इसका ऑप्शन, करेक्ट ऑप्शन कौन सा है? बी, बी वाला ठीक है, सालिम तमिलनाडु में ही है, ठीक है। So the next question is H I V is, H I V क्या है? तो एच आई वी एक रेट्रोवायरस है। क्या है? एक रेट्रोवायरस है, ठीक। So the next question is the Dargah of Sheikh Khwaja Qutubuddin Bakhtiyar Kaki is located in. Sheikh Khwaja Qutubuddin Bakhtiyar Kaki की दरगाह कहाँ पर स्थित है? तो ये कहाँ पर स्थित है? ये अपनी दिल्ली में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? दिल्ली में स्थित है, ठीक। Question is law of triad was propose by. Law of triad जो है वो किसके द्वारा प्रपोज किया गया था? तो किसके द्वारा किया गया था? डोबेराइनर के द्वारा, ठीक है, लॉर्ड डोबेराइनर के द्वारा प्रपोज किया गया था, ठीक। So the next question is how many languages are constituted in the eighth schedule of Indian Constitution? ये बहुत बार बता रखा मैंने कि भारतीय संविधान की आठवीं सूची में कितनी भाषाओं की मान्यता दी गई है। तो कितनी भाषाओं की मान्यता दी गई है? 22 की दी गई है। अब मैंने इसी पे एक बहुत अच्छी वीडियो बता रखी थी शेड्यूल्स पे, कैसे आप याद कर सकते हो टीयर्स ऑफ ओल्ड पीएम। अगर आपको याद आ रही है trick tears of old PM याद आ रही है तो आप जाके देखना मेरी वो वाली वीडियो भी, मैंने बहुत अच्छे से शेड्यूल समझा रखे है उसमें, ठीक। So the next question, in the headquarter of National Institute of Rural Development and Panchayati Raj is located in NIRDPR कह रहा है कि कहाँ पे लोकेटेड है, तो ये कहाँ पे लोकेटेड है? हैदराबाद में लोकेटेड है। कहाँ पर है? हैदराबाद में, ठीक। So the next question is which of the following is not related to fundamental right. निम्नलिखित में से कौन मौलिक अधिकारों से संबंधित नहीं है? तो कौन सा नहीं है? अब देखते कौन कौन सा है। राइट टू फॉर्म एसोसिएशन ये भी है, राइट टू एजुकेशन ये भी है, राइट टू लाइफ ये भी है, राइट टू प्रॉपर्टी नहीं है, ठीक है। पहले फंडामेंटल में था लेकिन फोर्टी पहले ये था लेकिन forty fourth amendment act of 1978 के बाद एबोलिश कर दिया गया इसको, ठीक है। अब नेक्स्ट में आते हैं हम राइट टू फॉर्म एसोसिएशन, ये कौन से आर्टिकल में आता है? आर्टिकल 19 में आता है, ठीक है। राइट टू एजुकेशन कौन सी आर्टिकल में आता है? 21 ए के अंडर आता है। राइट टू लाइफ किसके अंडर आता है? 21 के अंडर आता है, ठीक। पता चल गया सारे। अब नेक्स्ट मैं पूछूंगी, बता दोगे ना, ठीक है। चलो फिर। So the next question is vegetables are cooked in less time of adding a pinch of salt while cooking because. सब्जी पकाते समय एक चुटकी नमक डाल के कम समय में पक जाती है, क्यों? आज पूछना अपनी मम्मी से कि जब सब्जी पकाते हैं उस टाइम पे थोड़ा सा नमक डाल देते हैं ताकि सब्जी जल्दी पक जाए, क्यों होता है ऐसा? क्योंकि boiling point of water increases, ठीक है, वाटर का बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीज हो जाता है। क्या हो जाता है? इंक्रीज हो जाता है, ठीक। So the next question is Reserve Bank of India does not transact the business of which of the following state government? भारतीय रिजर्व बैंक निम्नलिखित में से किस राज्य सरकार के कारोबार का लेन देन नहीं करती है? तो किसका नहीं करती है? जम्मू कश्मीर का नहीं करती है। आपको पता है आरबीआई फादर है सारे बैंक्स का, तो सबसे वो ट्रांजैक्शन करता है, बिहार से भी करता है, तेलंगाना से भी करता है, मेघालय से भी करता है, लेकिन जे एंड के से नहीं करता है, इनका अपना बैंक है, ठीक है। So the next question is what are the microorganisms that break down the dead animals and waste product of organisms called? जीवों के मृत अवशेषों और अपशिष्ट उत्पादों को तोड़ने वाला सूक्ष्म जीव क्या कहलाते हैं? तो क्या कहलाते हैं? वो कहलाते हैं डीकम्पोजर्स। क्या कहलाते हैं? डीकम्पोजर्स, जो dead remains and waste products को ब्रेक डाउन कर देते हैं, ठीक है। यहाँ तक के 30 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, सारे रिपीटेड क्वेश्चन हैं, सारे एग्जाम्स के भी रिपीटेड और एमटीएस में भी रिपीटेड क्वेश्चंस हैं। उम्मीद है इस बार आप लोग के एग्जाम्स में भी रिपीट होंगे ये पक्का से, ठीक है। तो बने रहना मेरी वीडियो से, ऐसी मेरी और क्लासेस है। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।